नमस्कार दोस्तों, मैं ashishantil आज इतना बड़ा एक क्वेश्चन कराऊंगा, लाइक एक से लेके सौ तक और सौ से लेके एक तक कि सभी की सभी संख्या नंबर्स को अगर जमा ऐड कर दिया जाए तो उसका आंसर क्या बनेगा, और यह सवाल करेंगे सिर्फ एक सेकंड में। समझ लो पहले, उसके बाद एक सेकंड में देखना कैसे करेंगे। कैसे, पहले एक छोटा क्वेश्चन देखते हैं। एक दो तीन चार पांच छह, मतलब एक हिसाब लगाओ, जमा करके देखो एक तरह। एक और दो तीन, तीन और तीन छह, छह और चार दस, तेरह पंद्रह सोलह, टोटल कितना आया? सोलह। कुछ हिंट लगा? लगा? नहीं लगा? मैं लगाता हूं। करना क्या है, तरीका क्या है? ये तो हो गया जमा। एक दो तीन चार, बीचों बीच कौन है? चार। एक दो तीन चार, तीन दो एक, बीचों बीच क्या है? चार। चार का स्क्वायर कर दो, वो आंसर हो जाएगा। बस चार का स्क्वायर। उसी प्रकार से एक दो तीन चार पांच छह, उसके बाद वापस पांच चार तीन दो एक, छह का स्क्वायर कर दो, छत्तीस, छत्तीस उसका आंसर हो जाएगा। सिर्फ ये करना, जो बीच में हो उसका स्क्वायर, जहां तक जा रही हो वहां से वापस आ रहे हो, जहां तक जा रहे हो वहां पर वापस आ रहे हो उसका स्क्वायर। देख लो, तीन तीन छह दस पंद्रह इक्कीस, इक्कीस और पांच छब्बीस, तीस तैतीस पैंतीस छत्तीस, छत्तीस आंसर हो जाएगा। अब तो आप समझ ही गए होंगे एक सेकंड में कैसे करना है। बारह, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, एक से बारह, बारह से एक, सभी संख्याओं का एडिशन यानी कि जमा जोड़ एक सौ चवालीस होगा। कई लोग सोच रहे होंगे बच्चे कि सर एक सेकंड में तो आप भी नहीं कर पा रहे हो। <laughs> एक बात देख बेटा, पचास का स्क्वायर पच्चीस सौ, एक ही सेकंड में होगा, पच्चीस सौ। एक से पचास, पचास से एक, पच्चीस सौ। कैलकुलेटर उठाओ और ट्राई करो, पता चल जाएगा। अब जो क्वेश्चन मैंने दिया था सौ, सर एक सेकंड में तो आप भी नहीं कर पाओगे, सौ का स्क्वायर आता तो बेटा जरूर कर पाओगे। सौ का स्क्वायर दस हजार आंसर है। ले हाँ, क्योंकि कुछ बच्चे बहुत उतावले होती हैं, वो ये देखते हैं कि ये टीचर कर पाएगा नहीं कर पाएगा, बोल तो दिया एक सेकंड में। अब आप समझदार हो। पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस आंसर है। उम्मीद करता हूं इसका आंसर आप लोग दे पाओगे, उम्मीद ही करता हूं और मुझे पूरा भरोसा है दे पाओगे। ऐसे और मुद्दे लेकर आऊंगा और मैं फिर आऊंगा, जरूर आऊंगा। नमस्कार।